तो इसका सबसे अच्छा किसान भाई के इलाज है नीन बिन पैसे की होस्ति है नीन का तेल निकाल के किसान भाई को अपने गर पे रखना चाहिए और दो तीन दिन में दोस्तों मुझे काफी दुख होता है जब एक छोटी सी इलाज की वज़े से एक पशू मर जाता है या पशू का दूद खतम हो जाता है इस वीडियो में अपनी एक सची कहानी बताना चाहिए दो दिन पहले मेरी इक भाई से बात हुई थी उन्होंने बताया कि मेरे पशू के थन में गाठ है दूद भी ना के बराबर आता है सफेद पानी थोड़ा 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 पानी पानी जैसा आ रहा है मैंने कुछ दवाईयां कुछ रिकमेंडेशन किया था कि भाई आप ऐसे ट्रीटमेंट करो आपको ठीक हो जाएगा आप उनसे जरूर बास्चित करो यह बहुत दिक्कत नहीं है जो आप बता रहे हैं लेकिन उस भाई का थोड़ा समय असावधानी का उन्हों या फिर उसका किसी तरह का भ्रम समझो उन्हें संपक्त नहीं किया और वो पशू वो गाय थी वो मर गई कुछ पशू अभी एक थनेला नाम के विमारी है वो बहुत बड़ी प्रोब्लम है और वो हर पशू में जहां तक मेरो पता है कुछ ना कुछ कम परसेंट यह ज्यादा मात्रा में रहती है वो ऐसे भी होता है कि जुरू निये थन में गांट हो लेकिन फिर भी विमारी रहत सेम चीजें हर चीज के साथ होती है हम आहिरवैदिक बंदे हैं हम पुरानी देशी तरीके से अपना खुद का टेटमेंट और असपास जो पशू रखते तो उनका उप्चार करते रहा है विक्की पंसारी जी के पास मेरे को फिर आना पड़ा सिरफ इस वजय को लेके ताकि है देशी तरीके से घरेलू तरीखे से घर में रहके अपने पशू का मस्टऴरी थनेला बिमारि का कैसे उत्यार करें उपकी सर कि मैं आपको और सभी भाईयों को बताना चाहता हूं कि थनकी कैसी भी प्रोब्लम हो प्राचीन काल से हमारे बुद्रगों ने थनकी प्रोब्लम के लिए हाजारों नुकसे बना हो एक नुकसा भी अगर किसान अच्छे शुपियोग कर लेगा तो थनकी प्रोब्लम ने कि आपको कुछ जडी बूटियां दिखाऊंगा कुछ अशियों हैं जो आपकी रषोईगर में मिल जियाएंगी रषोई गर्में ने तो आपके आसपास पेड़ पोटह से मिल जाएंगी आपको पहचान नहीं है तो किसी भी पनसारी की दुकान से लिजी लेक्ति लेकिन आ मानसुन का मौसम मैं बीमारी की तो बहुत ही ज़ादा यह कहलो कि एक मामारी की तरह भी तो इसका सबसे अच्छा किसान भाई के इलाज है नीम बिन पैसे की वश्टी है नीम का तेल निकाल के किसान भाई को अपने घर पे रखना चीए और दो तिन दिन में एक बार पशू के लगाना चाहिए इस से 50 परसेंट लेना कम आए नीम के तेल कैसे निकालने का तरीका क्या है कि नीम के उपर जो फल आते हैं जिसको हम देशी वासा में निमोली बोलते हैं नीम का गिरी कहलो आप नीम का फल कहलो उसको ग्राइंड कीजिए जितनी भी गि कैसा भी हो वैक्ट्रियल हो उसको छोड़ देगा नहीं दो दो तीन दिन में एक बार आप नेम का तेहल अपने प्रसू के थनों के लगए फिप्टी परसेंट बिमारिया कम आए फिर भी अगर आपके परसू के कोई बिमारी आ जाती है तो देखिए आप अंध विश्वास परसमें विश्वास ना किई सबसे पहले तो इस बिमारी का टेस्ट करो अच्छे जितनेवी डॉक्टर क्वालीफाइय डॉक्टर हैं उन की शेती है कि इस बिमारी को यहीं आपका पता लगे आप उसका दूद का टेस्ट करआब किसी अच्छे डॉक्टरी कि सलाल देखिए इंडिया में एक से एक अच्छे डॉक्टर है और यह को ज्यादा बड़ी बीमारी नहीं है इस बीमारी का इलाज हो जाता है और इसका टेस्ट करवाने के बाद जब इसकी रिपोर्ट आए तो डॉक्टर के अनुसार उसका आप ऐलोपैथिक होमियोपैथिक जो भी लाज करना चाहें कीजिए कोई समश्या नहीं एक मुष्ट आपका इलाज नहीं होने पाता तो उसके बाद आप जड़ी भूटियों की तरफ आ सकते हैं घरिलू मसालों की तरफ आ सकते हैं देखिए इस बीमारी का सबसे अच्छा इलाज है आपकी रसोई गर्मी का आपके प्रसु के थन में चीछड़े आए हैं या कैसी भी कोई प्रोब्लम हो गाठ हो सोजन हो थन उपर चड़ गया हो तो सबसे पहले आप काली मिच लिजिए कूट के गुड में मिला के देजिए सुबह उससे अराम हो जाना चाहिए सर आप साप में मात्रा जूरू बता आपको उसकी चिकिच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् वाइदा क्या है कि उसका किसी भी तरह का कोई साइड इस आपने काली मिर्च खाई है रोज खाते हैं आवला भी खाया होगा तो उन्हीं सबीचिजों से हमारे बुजरुग यह दोया बना के लिए देखें मैं इनको दोयों का सबत नहीं लोएना चाहूंगा यह नुक्से हैं इनका सदूपयों मनद किस तरह की दिक्कत पर किस चीज़ को यूज करें कमी क्या है कि इनका इतना ज्यादा विवरण है कि हम लोग अगर इनको संग्रह कर लेना तो कितनी भी बड़ी से बड़ी बिमारी हो पसूबी किसान अपने हतों से उसका इलाज कर तो मैं आपको कु जब आपकी पोजिटिव आप इनको खिलाना सरू करती जिए आप देखिए नेगिटिव हो जाएगी इसमें नेगिटिव पोजिटिव का बड़ा दिंदेट होता है वैसे हम कोई भी बीमारी है उसका टैस्ट करवाते हैं तो पोजिटिव रिपोर्ट आती है तो आम समझत आप अच्छे से देखिए लेकिन जड़ी बूटियां बिल्कुल साफ सुन्दर होनी चाहिए साफ होनी चीए नई होनी चीए पुरानी ना होनी चीए नहीं तो आपके परसु को अराम नहीं होगा काली मिर्च लेजिए 100 ग्राम आप यह समुंदर का जहाग यह भी आपको 100 सोस्योग्राम लेना है अब यह काला जीरी काला जीरी इस बिमारी के लिए बहुती अक्षी रोष्दियां आप देखे कितनी साफ सुथरी है ऐसे लीजी आप अब आप आप साथ साथ इंची जो को नोट करने सर ने जो मातरा बताई उसके बाद आप इन दवाईयें को पंस साथ ठेकरी कि इसके बाद है कि सौया के बीज इसमें लोगों को बड़ा कन्फिजन रहता है सौया की बीज की जहा सौया बीन की दाल लेंकि में तो स्जड़ी यह जीरे की परजाती की जीरे जैसी इसके अंदर सामयल आती है यह लेक्यानिा उसके बाद लेकाना आपको में लगता है वो काम कम करता है यह जादा काम करता है इसमें विटामिन C की मातरा बहुत जादा है यह बीमारी कहीं ना कहीं विटामिन विटामिन c का अगर हम अपने पर सूब पर लगाता रुप्योंग करेंगे तो यह बीमारी नहीं आएगी तो बिटामिन कर लीजिए गराइंड करके आठ खुराक आपको करनी है सुबह श्याम चार दिन दीजिए चार दिन में आपको 50 परसेंट बिल जाएंगा जब आठ मात्रा इसा आठ प्रडुक्ट अपने सार ने बताये हैं आठ सो ग्राम ग्राइंड करना है आठ बार मतलब चार दिन आपको सुबह शाम सोग्राम घर खिलाना है घुड में मिला के खिला देना यह जो मात्रा है अडल्ट पसु की है पसु परगनेंट नहीं होना चाहिए अगर आपका पशू परगनेंट है तो इसकी मात्रा आठ आधी कर लेजी हाफ कर लीजिए खिलाई अरा हो जाएगा चार दिन म मातरा मतलब पूरी 800 ग्राम के मिलाने ग्राइंड करने के बाद मिलाएं नहीं जैसे क्या होगे 800 ग्राम दवया हो गई उसके बाद 100 ग्राम दवाई लीजिए 100 ग्राम गुड़ लीजिए लड़ू बना के देदी यह जो मैं आपको मातरा बता रहा हूं अडल्ट पसुकी है प यह आप ठीक हो जाएगा तो यह खतरला बिमारी इसस पशू मरत ही मैंने देख्या behavi यह आप किसी भी पनसारी में के पास या कि साप सुथरा ताजा फ्रेश यह अपना प्रोड़क यह चीज़े खरीदें इसको आप इतनी मातरा में सर ने बताया वैसे बना सकते हैं एक और भी है कि सर अगर यह प्रोड़क्ट आपको कहीं ना मिले पंसार के पास अवेलेबन ना हो तो सर के पास यह अच्छी क्वालतेगी हो नहीं तो आपके पैसे भी खराब हो जाएंगे और देशी करेलू चिकित्स्या पर आपको जो विश्वास है वह भी खतम हो जाएगा आपको यह मिल जाती है तो दीबैक्ट ना मिले तो मैंने इन सब को ग्राइंड करके एक प्रोड़क त्यार किय कशाने की करता हूं उसको बोलता हूं कि आप एक पैकेट मेरी से लेके चाईगे एक ठोपी बेर को लुख्यक्यक्वाब एक उसके गड़कीदेट पिर साथ में लैब में एक रिपोर्ट चेक कर रोए आपका पशू आपका पिमार होगा और डॉक्टर हजारों लाख पाएंगे हर घर में आपको डॉक्टर मिलेगा औरे भाई फलाना चीजग खिला दे तो ऐसे कुछ नहीं करना चाहिए इन चीजों को अच्छे से सटड़ी कीजिया सटड़ी करके इनका संग्रह कीजिए यह आने वाले समय में यह उस्दिया ही हमारे पस्वों का हिलाज है सतंदर जी मैं आपके बात और पता देना चाहता हूं चीन जापान जैसे जो विक्षित देश बोले ज किसी के उपर भी काम करना कम कर चुके हैं क्योंकि हम मैं बढ़ पर भी काम करता हूं यूमेन का हमें पता है एंटी बैटनिक काम करना बंद कर दिया है डोज की मात्रा बढ़ा दी गई है तो यह जो देशी इलाज है यह बहुत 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 धन्यवाद आपका वीडियो शेर करें और सरके नमबर नोट परके रख लें मस्ट इडिस का बहुत नुक्चार करने के लिए आप देवाद के परियोग कर सकते हैं इन गरिन दूसकों को अपना सकते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका